मैं कहती हूँ जिन्होंने केस किया है वो Pakistan की बैटिंग देख रहे हैं, लेकिन उनको बॉलिंग भी देखनी चाहिए अब। लेकिन पहले उनकी तो बॉलिंग भी अच्छी नहीं थी, अब तो उनकी बॉलिंग भी अच्छी हो गई है। देखने इंडिया में जब मैच हुआ था Pakistan के, उन्होंने इंडिया के सारे क्रिकेटर्स को आउट कर दिया, लेकिन Pakistan को उन्होंने सात किए थे।
Pakistan के मशहूर व मारूफ सहाफ़ी हैं मुबशिर लुकमान, और उन्होंने Babar Azam पे ये इल्ज़ाम लगाया है कि Babar Azam ने एक ओडीआई इट्रॉन ली है, एक ऑस्ट्रेलिया में फ़्लैट लिया है, एक दुबई में फ़्लैट लिया है Pakistan के अहम मैच हारने का।
पूरा सट्टा होता है, बहुत सी गेम्स आपकी जो है फुली बुकड होती हैं, तो आईसीसी में भी सट्टा होता है। आ, कोई सोच सकता था इस वर्ल्ड कप अमेरिका से हार जाएंगे हम, जो ज़िंदगी में पहला आके मैच खेल रहे हैं। तो अब थोड़े दिन पहले आप देखें ना, Babar Azam की नई ई ट्रॉन आ गई, ऑडी ई ट्रॉन आ गई, तो चुड़ैल ने कहा कि आप अमेरिका से मैच हारेंगे तो गाड़ियाँ नहीं आएंगी।
एक्साइटेड होते हैं जब मैच स्टार्ट होता है, उसके बाद बिल्कुल नहीं होता।
जब मैच स्टार्ट होता है क्या एक्सपेक्ट करते हो?
हमें तो यही होता है कि जाहिर है हम इस मुल्क में रहते हैं, अच्छा खेलेंगे, लेकिन वो बिल्कुल उनका रिजल्ट देख के दिल इतना डिसहार्ट होता है।
हाँ, दिल टूट जाता है बिल्कुल।
ऐसे ही, ऐसे।
क्या
देखिए, मेरे ख्याल इस चीज़ की तहकीकात ज़रूर होनी चाहिए और जो बात वो कह रहे हैं कि Pakistan के मैचेस हारने के एवज़ उन्होंने लिए, देखिए ये बहुत बड़ा पॉइंट है कि आ, Pakistan क्या वो जानबूझ के हार रहे थे मैचेस Babar Azam, अगर मुबशिर लुकमान कह रहे हैं, और ये मुबशिर लुकमान ने बहुत बड़ी बात की है।
मैंने कहा तो बड़ी स्ट्रॉन्ग एलिगेशन, तो आपके डीएचए में घर नहीं आएंगे, आपके ऑस्ट्रेलिया में प्लॉट नहीं आएंगे, आपके दुबई में अपार्टमेंट नहीं आएंगे, तो और कहाँ किसके आएंगे?
ये बैठ के पाकिस्तानी टीम के कप्तान के ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं। मैं ये विश करूंगा कि Babar Azam या Pakistan cricket team, Pakistan cricket board या Babar Azam की फैमिली इस बंदे को सू करें और इससे जवाब लें कि इस बंदे ने ये जो गुफ्तगू की है ये किस चक्कर में किया है।
एटलीस्ट यार इस तरह के जो केसेस हैं वो तो यूं दो हफ्ते में निपटे और पता लगे सबको कि क्या हुआ है। होना कुछ नहीं है क्योंकि यहाँ का जो जुडिशियल सिस्टम है, जुडिशियल सिस्टम जो है वो कितना अच्छा है नहीं। तो अभी उनके लिए भी इम्तिहान है, Pakistan क्रिकेट बोर्ड के लिए भी इम्तिहान है, और कोई किसी के लिए लड़े ना लड़े, Babar Azam को खुद अपने लिए जरूर लड़ना चाहिए।
sp news91 में आपका स्वागत है दोस्तों। दोस्तों मैं आपको बता दूं कि Pakistan के एक जर्नलिस्ट मुसब्बर रहमान ने जो Babar Azam है, जिसे Pakistan का किंग कहा जाता है, क्रिकेट किंग, हालांकि पाकिस्तानी आवाम भले ही उसे गाली पटकाती रहती हो, उसने एलिगेशन लगाया है कि Babar Azam ने एक नई महंगी कार के लिए यूएसए से अपने आप को, अपनी टीम को हरवाया है, यानी कि इसने पैसे लिए हैं, Pakistan की टीम हारे और यूएसए जीत जाए। ऑस्ट्रेलिया में फ़्लैट लिया है और एक दो जगह और भी मतलब जो है फ्लैट लिए हैं Babar Azam ने। अब इस पर ये एलिगेशन लगाया जा रहा है। अगर ये एलिगेशन कोई बाहर का अदर मुल्क का लगाता तो एक बार को बात हजम भी हो जाती, लेकिन खुद Pakistan का एक जर्नलिस्ट जब इस बात को कह रहा है तो इस चीज़ की जांच अवश्य ही होनी चाहिए और इनका पर्दाफाश भी होना चाहिए। क्या ये इस तरीके से Pakistan तो पहले ही डूबता हुआ जा रहा है, क्या ये अब इस तरीके से रिश्वतखोर करके अपने ही देश के साथ गद्दारी करने में लगे हुए हैं, या सिर्फ सभी पाकिस्तानियों का जो ज़मीर है वो मर चुका है, या फिर ये सब ऐसे ही है? तो दोस्तों अब इस पर pakistani media क्या चर्चा कर रहा है, तो आइए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
तो बात कह दी, तो मैंने शेख साहब ने फिर मुझसे बड़ा गिला किया, तो मैं कहा चलें शेख साहब ਉਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਉਹਨੂੰ कहने ਐਸੀ ਦੀ ਤੈਸੀ, क्यों उन्होंने किया गलत गल? तो शेख साहब कहते नहीं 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 उधर नहीं जाना। मैं कहा क्यों? कहते हैं ਹੀਜੜੇ ਬੜੇ ਖਤਰਨਾਕ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਗਾਲਾਂ ਔਰਤਾਂ ਲਈ ਕੱਢਦੇ ਨੇ ਤੇ ਹੱਥ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਮਰਦਾਂ ਲਈ ਹੁੰਦੇ ਨੇ। तो शेख रशीद की जो विजडम थी, ये मुझे ईद से दो दिन पहले समझ आ गई थी कि ये जो इस्तकबाल करना चाह रहे हैं BABar AZAM और क्रिकेट टीम का, वो क्या इस्तकबाल हो सकता है। तो मैं ख्याल है उनको ही पता चल गया और पाकिस्तान की कौमी टीम जो है वो कल से रवाना तो हो चुकी है पाकिस्तान के लिए, लेकिन सिर्फ छः लोग आ रहे हैं, बाकी लोग जो है अब छः सात दिन के लिए अमेरिका ही रुके हैं, इंक्लूडिंग BABar AZAM, वो भी कई दिन रुके हुए हैं वहाँ पे। कोई दुबई आएंगे, ये एमिरेट्स की फ़्लाइट सिक्स ज़ीरो वन से दुबई आएंगे और वहाँ से अलग अलग फ़्लाइटें लेके अपने अपने होम टाउन जा रहे हैं जो आ रहे हैं, ताकि एक जगह पे आए ही ना और किसी को पता ही ना चले और जाते ही अपना मुंह लपेट के अपने अपने कमरों में सो जाएं। खैर ये तो होगी बात, लेकिन अब जो इंकशाफात हो रहे हैं वो चुड़ैल भी बड़ी एक्टिव हुई हुई है आजकल, हर जगह जा रही है, लेके आ रही है। ईद भी मिलने गई थी कुछ लोगों को, तो उसने मुझे बताया कि उसने कहा कि देखें BABar AZAM और बुकियों का ताल्लुक क्या है। मैंने कहा क्या ताल्लुक है? उन्होंने कहा वहाब रियाज का बाप कौन है, उमर अकमल का ससुर कौन है, वसीम अकरम का भाई कौन है, क्या आप इन सारों को जानते नहीं हैं? फिर इंजमाम किन किन के लिए काम करता है, साया कॉरपोरेशन ने कैसे ब्लैकमेल किया सबको, और अब वो चमक छल्लो जो आई है, नई वारदाती जो है, अजहर महमूद ही उसका बता सकता है कि वो कहाँ से उसको मिली थी, और वो अब जो दर्जनों खिलाड़ियों को साइन अप कर रही है, तो वो क्या चक्कर है। और इस सारी चीज़ों में चुड़ैल ने कहा मुझे कि आपको पता है कौन की फिगर है? मैंने कहा कौन है की फिगर? उन्होंने कहा मुश्ताक साहब। मैंने कहा मुश्ताक जो मुश मुशी हमारे लेग स्पिनर, वो तो बड़े अच्छे आदमी हैं, दाढ़ी वाले आदमी हैं। मैं तो उनको अभी लास्ट टाइम मिला था ग्लोरिया जीन्स पे या कहीं पे मौका पे, मुझे नहीं याद, तो वो एकदम से कॉफ़ी नहीं पी उन्होंने, रोक लिया। उन्होंने कहा जी पहले मैं नमाज़ पढ़ूंगा फिर मैं कॉफ़ी पीऊँगा। मैं कहा वो तो इस तरह के आदमी है। तो चुड़ैल कहती बस मेरा मुंह ना खुलवाएं, वो ये तो आप लोगों को दिखाने के लिए है, तो जो पीछे करतूत हैं वो तो हमें पता है। मैंने कहा अच्छा। कहती है एक्चुअली ये साया कॉरपोरेशन का मेन रिक्रूटर था, क्योंकि ये सिलेक्टर था, और जब ये किसी लड़के को देखता था ज़रा अच्छा परफॉर्म कर रहा है, साया वालों को कहना इसको साइन कर लो, इसको साइन कर लो। उन्होंने पता नहीं सौ, डेढ़ सौ, दो सौ कितनों को साइन कर लिया। उनको पता था इनमें से कुछ तो खेलेंगे, चीफ सिलेक्टर उनको बता रहा है, मेन सिलेक्टर उनको बता रहा है कि जो पाकिस्तान के लिए खेलेगा फिर उसको हम कैसे मैनिपुलेट करेंगे। तो सट्टा होता है। अब वो चाहे आईपीएल हो, चाहे पीएसएल हो, चाहे कहीं पे कोई क्रिकेट हो, आपको यकीन आए या आपको ना यकीन आए, आपका मसला मेरा नहीं है, पूरा सट्टा होता है।
बहुत सी गेम्स आपकी जो है फुली बुकड होती हैं, तो आईसीसी में भी सट्टा होता है। जब लोग सोचते हैं कि जी अब मेरे तो सिर्फ एक साल की क्रिकेट रह गई है या दो साल की क्रिकेट रह गई है, तो फिर एक ऐसी टीम से हार जाते हैं जिसमें ऑड्स जो हैं वो may be hundred to one होते हैं। मैं आज से इतने अरसा पहले को सोच सकता था कि अफगानिस्तान पाकिस्तान को हराएगा, तो अब बुकीज ने उसका रेट लगाया हुआ है कि जी अस्सी पैसे है, यानी अगर आपने अफगानिस्तान पे बेट की तो आप करोड़पति, एक लाख रुपया लगा के, तो सडनली आप पाकिस्तान मैच हार गया अफगानिस्तान से, और वो उस पर हमें क्या पता किस किस ने बेट लगाई हुई है, कौन कौन बुक में है। फिर कोई सोच सकता था कि नीदरलैंड से हार जाएगा पाकिस्तान, हार गया पाकिस्तान। कोई सोच सकता था कि पाकिस्तान आयरलैंड से हार जाएगा, हार गया पाकिस्तान। ये वर्ल्ड चैंपियन टीम है, कोई नॉर्मली चांदपुरा की टीम नहीं है। आ, कोई सोच सकता था इस वर्ल्ड कप अमेरिका से हार जाएंगे हम, जो ज़िंदगी में पहला आके मैच खेल रहे हैं किसी भी आ, आ, मेंबर के साथ, not associate member, full member के साथ पहला ही मैच आएंगे और वो कन्विंसिंगली हरा देंगे। वो सोच सकता था जिसने उसके ऊपर बैटिंग की हुई है। तो अब थोड़े दिन पहले आप देखें ना, बाबर आजम की नई ई ट्रॉन आ गई, ऑडी ई ट्रॉन आ गई, बड़ी अच्छी गाड़ी है, मैंने भी रखी है, लेकिन अभी उनको लग पता जाएगा जब उसके इलेक्ट्रिक बोर्ड्स उड़ना शुरू होंगे बारिशों में। तो बाबर आजम जो हैं वो, उन्होंने कहा मेरे भाई ने मुझे गिफ्ट की है। तो कल से मैं लगा हुआ था कि उनका भाई करता क्या है कि अपने भाई को सात आठ करोड़।
छोटी है,
उनकी हल्की है, लेकिन अब जो छोट जी, लेकिन छोटी है वो भी बहुत हाई हो गया पाकिस्तान के लिए, वो भी बहुत ऊंची टीम है।
कनाडा से और आयरलैंड से जीते हैं। क्या बातें कर रही हो?
क्या करूं, पाकिस्तान को गिराऊं?
नहीं गिराओ नहीं, जो सच बात है वो बोलो।
मैं सच्ची बोली, मुझे तो अपनी टीम अच्छी लगती है।
अच्छा, यूएसए से क्यों हारे?
वो मुझे क्या पता हो
इंडिया से क्यों हारे?
इंडिया से क्यों हारे, शायद पैसा लगा हो मैच पे, उन्होंने पैसा लिया हो।
पैसा लगाओ, मतलब बाबर आजम के इतना अच्छा खेलते हैं कि डॉलर्स में बिक जाएंगे, आजम खान के इतना अच्छा खेलते हैं कि डॉलर्स देकर उनको कहेंगे आप हार जाओ।
हम तो सुनते हैं कि हम पूरी आवाम कहती है कि पाकिस्तान पे कर्जा बहुत है, इसलिए हमारे क्रिकेटर्स हार जाते हैं पाकिस्तान से और इंडिया वगैरह से। ये सारा इल्ज़ाम हम पे आता है कि पाकिस्तान में बहुत कर्जा है,
अच्छा, कर्जे की वजह से हार जाते हैं।
ये सुनने में आता।
तो कर्जे से हमारे क्रिकेटर्स का क्या लेना देना? देखो बाबर आजम को 45 लाख सैलरी मिलती है, जो बी कैटेगरी के प्लेयर्स हैं उनको 30 लाख सैलरी मिलती है, जो सी कैटेगरी के हैं उनको 7.5 लाख सैलरी मिलती है। इन पर कौन सा कर्जा है भाई? ऊपर से 25-25 डॉलर्स की सेल्फी अलग इनकी।
ये तो बात है, पैसे तो हम हमारा ही खाते हैं, ये तो बात है। फिर वो बस और क्या कर।
अच्छा बताओ, सबसे अच्छी या सबसे बुरी परफॉर्मेंस किसकी लगी?
मुझे सबसे बुरी बाबर आजम की लगी और सबसे अच्छी रिजवान की लगी।
सबसे अच्छी और आजम खान की।
आजम आजम की इतिहास नहीं थी।
अच्छा, ये कहा जा रहा है कि बाबर आजम को कप्तानी से बिल्कुल फारिग कर देंगे, करना चाहिए
जी जी, मैं चाहती हूँ रिजवान को कप्तानी भी लाना चाहिए।
रिजवान को कप्तानी में आना चाहिए।
बिल्कुल सही। अच्छा मुझे ये बताओ कि अगर इस चीज़ पर एक्शन हो, जो लॉयर ने केस दागा इनके अगेंस्ट, तो फिर
ये बात वैसे ठीक भी है और नहीं भी ठीक, ठीक है भी और ठीक नहीं भी है।
आपको कैसा लगता था जब पाकिस्तान हारता था?
बहुत बुरा लगता था।
बुरा लगता था ना?
जी।
अब सोचो कि उन लोगों का क्या हाल होता होगा जो बड़ी बड़ी स्क्रीन्स लगवा कर मजमा इकट्ठा करते थे, खाना वगैरह बनवाते थे, टीवी तोड़ा बहुत लोगों ने।
खुद वो लोग कितना इंजॉय कर रहे हैं और हम लोग दुख हम लोग दुखी हो जाते हैं उनकी परफॉर्मेंस देखकर।
इनको पैसे दिए जाते हैं कि मुल्क के लिए खेलो, इनको ग्रीन टी शर्ट्स दी गई हैं कि जाकर पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करना है, लेकिन इनको रिप्रेजेंट करना नहीं आता।
इसलिए तो हम जाते ही नहीं मैच देखने कि हमने हमने अफसोस था अफसोस ही होके आने वहाँ से, इसलिए तो मैं भी नहीं जाती मैच देखने।
नहीं जाती, घर में तो देखती होगी ना।
हाँ अब देखती हूँ, घर में बेइज्जती नहीं होती इतनी।
घर में बेइज्जती नहीं होती, बाहर क्या होता है?
बाहर सारी आवाम बैठी होती है, इंडिया के इतने लोग आए होते हैं और बीच में हम बेचारे आराम से बैठ जाते हैं जब हम हार जाते हैं।
अच्छा कभी गए हो india vs pakistan देखने कभी?
नहीं, जब ये हमारे यहाँ पे लाहौर में हुआ था ना तब भी नहीं मैं गई, मुझे पता था नहीं हारना है, इसलिए नहीं मैं गई थी।
हाय अल्लाह, इतनी श्योरिटी कैसे फिर कहते हो हमें क्रिकेट प्लेयर से प्यार है।
नहीं, मुझे बॉलिंग अच्छी लगती है, क्रिकेट
बॉलिंग नो डाउट अच्छी है,
वो अच्छी है, अच्छी है तो इंडिया के इतनी हैवी हैवी क्रिकेटर्स को उन्होंने हराया, पूरे आउट किए थे और पाकिस्तान के सात आउट हुए थे।
बॉलिंग अच्छी है, बॉलिंग अच्छी, बिल्कुल सही। नहीं, जो बात मानने वाली है वो तो है मानने वाली बात।
अब इनको चाहिए कि बैटिंग पे फोकस करें और।